नमस्कार, आज का मुद्दा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ दीपक मेड़तवाल, मेरे साथ प्रोग्राम में रहेंगे HBC NEWS के news हेड प्रताप राव। जिस तरीके से देखने को मिला कि patrol के दाम एकदम से बढ़ा दिए गए, साढ़े सात रुपए की वृद्धि कर दी गई और लोगों पर एकदम से इसका बोझ देखने को मिला, तो साफ-साफ इसका राजनीतिक फायदा उठाने की कोशिश की गई। पूरे देश में प्रदर्शनों का एक दौर शुरू हो गया और इस दौर के बाद ये मालूम पड़ता है कि एक दिन के बंद का आह्वान किया जाता है। कल यानी इकतीस मई को एक बंद रखा जा रहा है, जिस बंद में कि एनडीए के घटक दल जितने भी हैं वो पूरे देश में अपना विरोध प्रदर्शन करेंगे। लेकिन इस सब के बीच एक सवाल ये खड़ा होता है कि patrol के दाम बढ़े हुए इतने दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी तक जिस तरीके से देखने को मिला कहीं पर भी कोई सकारात्मक कदम देखने को नहीं मिले हैं। अब अगर एक दिन का बंद कर भी दिया जाता है तो इस बंद के बाद भी क्या जनता को कोई राहत मिलेगी, एक बड़ा सवाल है। यानी राजनीतिक रोटियाँ सेकने की कोशिश सभी कर रहे हैं। अगर बात करें, आम जनता अपने आप को फिलहाल ठगा से महसूस कर रही है, लेकिन इस बढ़ोतरी ने राजनीतिक दलों की भी नींद जरूर उड़ा दी है। जहाँ bjp को बैठे बैठा एक मुद्दा मिल गया, तो वहीं कांग्रेस बैकफुट पर नजर आ रही है। ऐसे में अब कांग्रेसी भी इस बढ़ोतरी का विरोध करते हुए गेंद केंद्र के पाले में डाल रहे हैं। साथ ही अब समान रूप से उठने लगी है वैट कम करने की मांग, जिससे भाजपा शासित राज्य भी अछूते नहीं रह पाएँगे।
जब से patrol की कीमतों में उछाल आया है, आम आदमी के साथ ही राज्य सरकारों के माथे की शिकन में भी इजाफा हो गया है। विपक्षी पार्टियों ने तो कांग्रेस के खिलाफ मोर्चा खोला ही है, राज्य के कांग्रेस विधायक भी इसे लेकर खासे खफा नजर आ रहे हैं और केंद्र सरकार के इस निर्णय को गलत ठहरा रहे हैं। साथ ही राज्य सरकार को भी वैट कम करने की सलाह दे रहे हैं।
मैं इतना कह सकता हूं कि ये जो अभी अब की बार patrol की रेटें बढ़ाई है हमारी सरकार ने, उससे मैं संतुष्ट नहीं हूं, हमारे बहुत लोग संतुष्ट नहीं हैं। हमने पत्र भी लिखा है, हम और पत्र और लिखेंगे सोनिया गांधी जी को, प्रधानमंत्री जी को, राहुल गांधी जी को, ये रेटें कम होनी चाहिए।
कुल मिलाकर के ये है कि राज्य सरकारों ने भी अलग-अलग प्रकार से, जैसे पिछले महीनों में rajasthan में patrol के ऊपर बिक्री कर कम किया गया, तो बिक्री कर के कारण भी जो अलग-अलग राज्यों में, अ, patrol की कीमतों में और ज़्यादा वृद्धि हो जाती है, इसको पूरे देश में एक करना चाहिए।
patrol पर हुई इस मूल्य वृद्धि को सभी गलत ठहरा रहे हैं, तो ऐसे में राज्य के कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष भी जनता के दर्द को महसूस कर रहे हैं।
चाहे केंद्र हो या राज्य हो, उनको टैक्सेज में भी थोड़ा छूट देनी चाहिए। और मैं तो प्रधानमंत्री जी से, वित्त मंत्री से, पेट्रोलियम मंत्री से मेरी, मेरा ये आग्रह है कि वो सभी राज्य के मुख्यमंत्रियों की इस पेट्रोलियम पदार्थों के मूल्य को, नीति को लेकर के एक बैठक बुलाएँ और उसमें इस पर विचार करें कि कैसे आम आदमी को राहत दी जा सकती है।
डॉक्टर चंद्रभान ने भी इस मूल्य वृद्धि को जनता पर ज्यादा बोझ तो बता ही दिया, पर सत्ता दल के होने के चलते उन्होंने बात को केंद्र के पाले में वापस डालते हुए कहा कि केंद्र को वैट को लेकर एक समान पॉलिसी बनानी चाहिए।
कि सब राज्यों में समान टैक्स हो, लेकिन उसमें ये डीजल, patrol और इनको अलग रख दिया था उस समय जब ये वेट लागू किया, क्योंकि कई ये तो देखो इसमें एक वो वित्त मंत्री थे उसमें कम्युनिस्ट वहाँ के वेस्ट बंगाल के, उनकी अध्यक्षता में कमेटी थी, उनको कैसे भी वेट को लागू करना था, इसलिए राज्यों की इस मांग को मानना पड़ा, अन्यथा यदि उसी समय तय हो जाता। तो ये बात सही है कि वेट के मामले में सब राज्यों के बीच में बातचीत होकर के थोड़ी समानता आनी चाहिए। यदि समानता सब राज्यों में आ जाएगी तो उसमें rajasthan को भी सहयोग करना चाहिए।
ताकि राज्य सरकार मनमर्जी नहीं कर सके। गौरतलब है कि वैट को लागू करते समय patrol पदार्थों को इससे अलग रख दिया गया था, जिससे कि राज्य सरकार मनमाने हिसाब से वैट जनता से वसूल कर रहे हैं। किसी राज्य में वैट की दर 26 प्रतिशत है तो किसी राज्य में वैट की दरें 20 प्रतिशत हैं। गोवा ने तो अपने राज्य में वैट की दरें ना के बराबर कर रखी हैं, जिससे दूसरे राज्यों की जनता भी अपनी सरकारों से उम्मीद लगा लेती है।
patrol की कीमतें कांग्रेस के गले में फंसी हुई हड्डी दिखाई दे रही है, तो डॉक्टर चंद्रभान के बयान सत्ता में बैठे गहलोत के लिए किसी पहेली से कम नहीं। ऐसे में आम आदमी को बयानबाजी से दूर इंतजार है तो केवल राहत का, वो चाहे केंद्र दे या फिर राज्य। कैमरामैन यासीन के साथ अजीत शेखावत, HBC NEWS, जयपुर।
तो जिस तरीके से 31 मई को मौके का फायदा उठाने की कोशिश कर रही है एनडीए के जितने भी घटक दल हैं वो सब इसका फायदा उठाने की कोशिश कर रही है, जनता का एक समर्थन लेने की कोशिश कर रही है, शायद उसी को देख करके कांग्रेस में भी सुगबुगाहट उठ रही है। दोनों पार्टियां एक फुटबॉल का मैच खेल रही हैं जिसमें कि जनता फुटबॉल की तरह खेली जा रही है, लेकिन राहत शायद मिलती हुई दिखाई नहीं दे रही।
दीपक, एक जुमला सुना है, पीने वालों को पीने का बहाना चाहिए।
जी।
पिछले काफ़ी समय से सियासत बड़ी ऐसे बिल्कुल उबाऊ सी चल रही थी। तमाम भ्रष्टाचारों के आरोपों के बावजूद, तमाम अव्यवस्थाओं के बावजूद केंद्र सरकार पे जू नहीं रेंग रही थी। सब कुछ शांत सा चल रहा था, विपक्ष भी कुछ नहीं कर पा रहा था। राज्य में भी मुख्यमंत्री का विरोध हो रहा था, लेकिन वो भी सब दब चुका था। भाजपा में तो यहाँ विपक्षी दल के तौर पे दम ही नहीं नजर आ रहा था। इन सब के बीच में patrol ने एक ऐसे आग का काम किया जहाँ इसने आम आदमी की जेब को जला दिया, आम आदमी के बजट को बिगाड़ दिया, आम आदमी की सारी की सारी अभिलाषाओं को खत्म कर दिया। वहीं सियासतदां जो शासन करता है, जो राजनीति के पहले पायदान पे हैं, उनको भी इस patrol ने खामोश नहीं रहने दिया है। आज उनकी सियासत में भी ये patrol आग का काम कर रहा है। rajasthan की राजनीति लें, rajasthan में अभी हमने प्रताप सिंह खाचरियावास का बयान सुना, वो राज्य सरकार को सलाह देते हुए और उस पर दबाव बनाते हुए नजर आ रहे हैं। और हम जानते हैं कि प्रताप सिंह खाचरियावास राज्य सरकार के बारे में क्या सोचते हैं, अशोक गहलोत मुख्यमंत्री के बारे में उनकी क्या सोच है। कुल मिलाकर हम जानते हैं कि बीडी कल्ला जो कि वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं, वो क्या कैसे हैं उनकी इक्वेशन।
जी।
हम इस बात को भी जानते हैं कि चंद्रभान जो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं, आजकल किस तरह से तल्ख हो रहे हैं उनके रिलेशन। लेकिन patrol ने, patrol के बढ़ते दामों ने उनकी सियासत को patrol देने का काम कर दिया है और चल पड़ी है उनकी गाड़ी। और ये गाड़ी निश्चित तौर पे जो कुर्सी में बैठे हैं उनकी कुर्सी को हिलाने लगी है।
अगर बात करें कि सियासत में patrol डल रहा है तो patrol पर सियासत हो रही है, दोनों बातें एक साथ चल रही है। एक बार बात करते हैं कि सियासत तो होनी ही थी जब एक इतना बड़ा मुद्दा, जनता पहले से परेशान है और जनता के परेशान होने की एक बहुत बड़ी वजह है कि देश में जो patrol की दामों में बढ़ोतरी हुई, साढ़े साती के रूप में से देखा जा रहा है। देश में कभी भी इतनी ज्यादा दामों में वृद्धि नहीं हुई है। patrol कंपनियों ने संसद का बजट सत्र पूरा होने के एक दिन बाद ही लगभग आठ रुपए के करीब दाम बढ़ा दिए। इसी के साथ देश में एक बार फिर से महँगाई के मुद्दे पर विरोध और भी ज्यादा बढ़ गया, राजनीति शुरू हो गई। पर इन विरोध प्रदर्शनों और बंद से जनता का क्या कोई फायदा है, ये एक बड़ा सवाल है। फायदा फिलहाल कम से कम राजनीतिक दल तो जरूर उठाते दिखाई दे रहे हैं, जो अपनी ताकत दिखाने के लिए ऐसे मुद्दों का इंतजार करते हैं। जनता को एक फुटबॉल समझ करके गेम लगातार खेला जा रहा है।
देश में patrol कंपनियों की ओर से patrol की कीमत वृद्धि की गई है। एक ही झटके में patrol के दाम सीधे साढ़े सात रुपए तक बढ़ाए गए हैं। इससे एक बार फिर लोगों में रोष की लहर दौड़ गई है। लोग ये मानते हैं कि सरकार गरीबों का कोई ख्याल नहीं रख रही है। इस बारे में सभी वर्ग के लोगों का एक मत है। उनका कहना है कि कमर तोड़ महँगाई में patrol के दाम बढ़ाना सरासर जनता के साथ अन्याय है और दाम बढ़ने के बाद आम आदमी का महँगाई से जीना मुश्किल हो रहा है। कीमतों में हुए इस जबरदस्त इजाफे ने आम आदमी का बजट बिगाड़ कर रख दिया है। patrol के दाम बढ़ने पर विपक्षी दल और सरकार की सहयोगी पार्टियाँ विरोध जताते हैं। ऐसे में विरोध प्रदर्शन कर सरकार को घेर दबाव तो बनाया जाता है, साथ ही साथ विरोध प्रदर्शनों में सड़क से लेकर संसद तक हंगामा होता है और बंद का आह्वान तक भी कर दिया जाता है। इन बंद प्रदर्शनों में रास्ते जाम करना, पुतले फूकने के साथ तोड़फोड़ भी आम बात हो जाती है।
और इसके साथ ही पिसाई आम आदमी की होती है। वहीं आम आदमी जो रोज कमाता और खाता है, ये दिहाड़ी मजदूरों को बंद होने पर रोजगार का भी टोटा हो जाता है और व्यापारी से लेकर मजदूर तक को आमदनी और व्यापार में नुकसान उठाना पड़ता है। वैसे तो आम सहमति से बंद में लोग सहयोग कर स्वैच्छिक बंद रखते हैं, पर कभी बंद के दौरान कार्यकर्ताओं के गुस्से का सामना भी आम जनता को ही करना पड़ता है। सड़क पर लगी चाय कचौरी से लेकर बड़ी-बड़ी दुकानों पर तोड़फोड़ और सरकारी संपत्तियों को नुकसान पहुंचाया जाता है। आगजनी, बसों में तोड़फोड़ और रेल से लेकर रास्ते तक जाम कर दिए जाते हैं और मुद्दा भटककर सरकारी और निजी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने तक ही रह जाता है। इस बंद के साथ आम आदमी को स्वास्थ्य और परिवहन के साथ आवश्यक सुविधाओं का भी टोटा हो जाता है। राजनीतिक संगठन अपनी रोटियां सेकते हैं और जनता सवाल पूछती रहती है कि ये बंद किसके लिए है और अगर ये जनता के लिए है तो जनता से पूछकर ही ये बंद रखना चाहिए, क्योंकि परेशानी तो आखिरकार उन्हें ही होती है। आम आदमी से लेकर जनता तक कीमतों में उछाल और बंद की दोहरी मार झेलती है।
तो एक बड़ा सवाल कि जब भी कभी ऐसे प्रदर्शन होते हैं, रास्ता जाम किया जाता है, जनता के हित के लिए बात की जाती है, लेकिन जनता उससे कहीं दूर रह जाती है। प्रताप जी, अक्सर ये देखने को मिला है किसी भी मुद्दे को लेकर के अगर रास्ता जाम किया जाता है उससे सबसे ज्यादा परेशान आम जनता को होती है, सबसे ज्यादा परेशान जनता को होना पड़ता है, चाहे बंद हो, चाहे प्रदर्शन हो, चाहे तोड़फोड़ हो। फिर ये कैसा एक माध्यम है कि जनता के फायदे के लिए जनता को परेशान करना?
दीपक, समझ में नहीं आता कि लोकतंत्र में और माध्यम भी क्या है। क्या patrol के दाम बढ़ रहे हैं और राजनीतिक दल ये कहते हैं कि नहीं नहीं सब अपने घर में ठंडा पानी डाल के और सो जाएं। क्या ये कहते हैं कि आज अपने सब अपने घर के दरवाजे बंद कर लें और चुप रहें? क्या ये कहते हैं कि आज दुकानों में जाके ज़्यादा बिक्री करें? क्या कहें आखिर में? विरोध प्रदर्शन का अपना आक्रोश व्यक्त करने का कोई ना कोई तो तरीका होगा। आखिर में वो हो सकता है लोकतंत्र में बंद, इस बंद का असर के कारण जो आम, जो गरीब और मजदूर हैं, जो रोज का कमाते हैं, रोज का खाते हैं, उनके लिए निश्चित तौर पे एक बहुत बड़ी दुविधा का काम हो सकता है। लेकिन शायद लोकतंत्र में इसके अलावा कोई चारा भी नहीं है। अगर राजतंत्र होता तो लोग तलवारें उठा लेते और राजा को सत्ता से हटा देते, लेकिन लोकतंत्र है। लोकतंत्र में सत्ता से हटाने का एक ही तरीका है, वोटों की ताकत। लेकिन वोटों की ताकत पाँच साल बाद बताने का मौका आता है कि बीच में जब समस्या आती है तो क्या करें। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि दीपक, ये मुद्दे ऐसे होते हैं जो सियासत को गरमा देते हैं। जब जनता के हाथ से patrol दूर जाता है तो सियासत में patrol काम आने लगता है। तो सियासत में patrol काम आ रहा है निश्चित तौर पे। एक बात तो ये है कि इस तरह की जो बातें हैं, जब हम देखते हैं कि बंद का आह्वान होता है, जनता त्रस्त होती है या जनता साथ होती है, कुल मिलाकर निश्चित तौर पे उसका असर कहीं ना कहीं शासन और प्रशासन पर पड़ता है। और लेकिन इससे बड़ी बात यह है कि राजनीतिक दल भी या किसी भी पार्टी के अंदरूनी विरोधी भी वो ऐसे मौकों का फायदा उठाते हैं खुद के लिए, जनता के लिए नहीं। समस्या यहाँ इस बात की नहीं है कि किसी बंद से जनता को कितनी तकलीफ होती है। समस्या इस बात की भी नहीं है कि उन मजदूरों को उस दिन की रोटी नहीं मिल पाती है। यदि विरोध व्यक्त करने का यह तरीका है तो फिर भी जायज है, लेकिन आम लोगों के लिए बंद नहीं होता। ये बंद होता है सियासत के लिए। ये बंद होता है भाजपा जब करती है तो कांग्रेस को सत्ता से हटाकर लोगों का जनमानस अपनी ओर करके कुर्सी पे आने के लिए। इस बात के लिए नहीं कि patrol के दाम घट जाएं और जनता को राहत मिल जाए। बहाना patrol के दाम का होता है। कुल मिलाकर अंदर के विरोधी भी यदि मुख्यमंत्री के खिलाफ, प्रधानमंत्री के खिलाफ माहौल बनाना है तो ये सबसे अच्छे मुद्दे बन जाते हैं। इसलिए कहा है कि सियासत में patrol आग का काम कर रही है।
एकदम सही बात है, सियासत में patrol आग का काम कर रही है इस वक्त पे। और patrol को लेकर के जिस तरीके की सियासत हुई है, वो सियासत में सभी दलों ने ये साबित करने की कोशिश की कि वो जनता के सबसे बड़े हितैषी हैं, वही हैं जो जनता का भला चाहते हैं। सरकार के भी कई धड़े ऐसे थे जिन्होंने कि इस बात का पूरी तरह से विरोध किया। फिलहाल बात करते हैं कि किस तरीके से पूरे देश में लगातार एक विरोध की लहर उठी। इस patrol के बाद patrol की जो कीमतें बढ़ी, साढ़े सात ही जिसे कहा जा रहा है, और कांग्रेस ने patrol के दाम जिस तरीके से बढ़ाए, कांग्रेस पर ही इसका एक कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा असर पड़ा, लेकिन विपक्षी दलों को अपने ऊपर हावी होने का काफ़ी मौका मिला। और इस सब में एक सबसे बड़ा पहलू ये है कि वैट की जो बात की जा रही है, हम जानते हैं कुछ विशेषज्ञों से इस वक्त बात करते हैं। हम पेट्रोलियम डीलर एसोसिएशन के अध्यक्ष सुमित बगई हमारे साथ जुड़ गए हैं। सुमित जी, जिस तरीके से बात की जा रही है कि जिस तरीके से गोवा में वैट कम किया गया है, वैसे ही हर जगह पर वैट कम कर दिया जाना चाहिए, क्या लगता है आपको कि वैट कम करना एक बहुत एक इसका सॉल्यूशन है इस समस्या का?
बिल्कुल, मैं आपको बताना।
जी। सुमित जी, आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं? लगता है अभी किसी तकनीकी खराबी की वजह से हमारा उनसे संपर्क टूट गया। हम एक बार फिर से अभी उनसे जुड़ेंगे और भी जो एक्सपर्ट्स उनसे बात करेंगे कि किस तरीके से वैट जो है उसके माध्यम से कंट्रोल करके पूरी की पूरी जो महंगाई बढ़ी है उसको कंट्रोल किया जा सकता था। लेकिन एक बहुत बड़ा सवाल इस वक्त यह है कि सारी की सारी पॉलिटिकल पार्टी।